नमस्कार दोस्तों, दिल्ली के चुनाव की आज चुनाव आयोग द्वारा घोषणा हो गई। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की ओर से प्रजातंत्र के इस सबसे बड़े पर्व दिल्ली के चुनाव का भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस स्वागत करती है और दिल्ली के जागरूक मतदाता प्रजातंत्र के इस पर्व में एक निर्णायक बदलाव का योगदान देंगे, ऐसी हम आकांक्षा भी रखते हैं। ये सब कहते हैं कि दिल्ली दिल वालों की है। दिल्ली में एक करोड़ छियालीस लाख जागरूक मतदाता हैं। दिल वालों की ये दिल्ली जो देश की राजधानी भी है, जिसमें 2014 तक 15 साल कांग्रेस पार्टी का शासन रहा और लोगों ने हमें विश्वास और मत दिया। पिछले पाँच वर्षों में दिल वालों की ये दिल्ली दो व्यक्ति, दो झगड़ालू व्यक्तियों के झगड़े में देश के सबसे पिछले पायदान की ओर सरक गई है। पाँच वर्ष आम आदमी पार्टी और भारतीय जनता पार्टी ने, पाँच वर्ष अरविंद केजरीवाल जी और नरेंद्र मोदी जी ने एक दूसरे पर इल्जामों की और आरोप प्रत्यारोप की राजनीति में निकाल दिए, समय नष्ट कर दिया। एक दूसरे से गाली गलोच में केजरीवाल जी ने और नरेंद्र मोदी जी ने, आम आदमी पार्टी ने और भारतीय जनता पार्टी ने दिल्ली का ये सुनहरा अवसर गवा दिया। केंद्र की सरकार दिल्ली की हर सुविधा का गला घोटने पर उतारू है। अरविंद केजरीवाल जी बजाय दिल्ली की प्रगति का काम करने के केवल भारतीय जनता पार्टी पर आरोप मढ़ अपनी जिम्मेवारी से बचना चाहते हैं। अगर कोई उदाहरण दिल्ली में विकास और तरक्की का देखना है, ना भूतो ना भविष्य, तो वो पंद्रह साल का कांग्रेस का शासन था जब स्वर्गीय शीला दीक्षित जी दिल्ली की मुख्यमंत्री थी। हमने उस समय भी ये साबित कर दिखाया, जब पाँच वर्ष केंद्र में भाजपा का शासन था और वाजपेयी जी प्रधानमंत्री थे, तो दिल्ली की प्रगति को कांग्रेस और शीला दीक्षित जी ने कभी रुकने नहीं दिया। कांग्रेस ने कभी इल्जामात और आरोप प्रत्यारोप की राजनीति कर दिल्ली के विकास के पहिए को रुकने नहीं दिया। यह उदाहरण था विकास और प्रगति का। और 10 साल जब यूपीए सरकार दिल्ली में केंद्र में थी और दिल्ली में कांग्रेस की सरकार थी, तो वो प्रगति कई गुना बढ़ी।
वो लोग जो आज प्रश्न चिन्ह उठाते हैं कांग्रेस की भूमिका पर, मैं आज इस पत्रकार वार्ता के माध्यम से उन्हें याद दिलाना चाहूँगा कि पिछले पाँच वर्षों में कांग्रेस का ग्राफ लगातार बढ़ा है और दूसरी राजनीतिक दलों का दिल्ली में ग्राफ घटा है। 2015 की असेंबली में हमारा वोट शेयर था 9.6 प्रतिशत। 2017 में दिल्ली के कॉरपोरेशन के चुनाव हुए, हमारा वोट शेयर बढ़कर हो गया साढ़े इक्कीस प्रतिशत। 2019 की लोकसभा जो हुई हाल में ही, उसमें हमारा वोट शेयर बढ़कर हो गया 22.6 प्रतिशत। तो ये दिखाता है, और दो बाई इलेक्शन दिल्ली में हुए, एक राजौरी गार्डन और एक बवाना में 2017 में। राजौरी गार्डन में हमारा वोट शेयर था 33 प्रतिशत और बवाना में था 28 प्रतिशत। तो ये दिखाता है कि दिल्ली के लोग, दिल्ली के दिल वाले, दिल्ली के तरक्की पसंद एक करोड़ छियालीस लाख मतदाता एक बार फिर कांग्रेस की ओर रुख कर रहे हैं, क्योंकि उन्हें ना आपका झगड़ा चाहिए ना भाजपा के इल्जाम, उन्हें चाहिए तो विकास और तरक्की। इसके विपरीत आम आदमी पार्टी का वोट शेयर लगातार घटा है। 2015 विधानसभा में उनका वोट शेयर था लगभग 55 प्रतिशत। 2017 के कॉरपोरेशन चुनाव में उनका वोट शेयर आधा रह गया 25 प्रतिशत। और 2019 संसद का चुनाव जो हाल में हुआ, केजरीवाल जी का वोट शेयर घटकर रह गया 18.2 प्रतिशत। ये दर्शाता है कि दिल्ली विश्वास किसमें जता रही है, और वो विश्वास कांग्रेस पार्टी में है और किसी में नहीं। सच्चाई ये है कि भारतीय जनता पार्टी ने दिल्ली को नष्ट करने का काम किया है विकास और तरक्की के आयामों को। 2000, 2002 से लगातार भारतीय जनता पार्टी के पास दिल्ली की तीनों कॉरपोरेशंस हैं, पर दिल्ली की तीनों कॉरपोरेशन अब भ्रष्टाचार, निकम्मेपन और नाकारापन का अड्डा बन गई हैं। मोदी जी बात तो करते हैं स्वच्छता की, पर दिल्ली में कूड़े के ढेर और गंदगी सबसे ज्यादा देश के अंदर है। और शासन किसका है कॉरपोरेशंस में? भारतीय जनता पार्टी का है। बुराड़ी हो या करनाल रोड का कूड़े का पहाड़, ये शायद हिंदुस्तान में सबसे ऊँचे कूड़े के पहाड़ हैं। पाँच साल में ना केंद्र की मोदी जी की सरकार और ना कॉरपोरेशन जो मोदी जी के साथ हैं, वो उनमें उन कूड़े के पहाड़ों में उन्होंने कई फुट ऊँचा कूड़ा ऐड कर दिया, उसमें से कुछ साफ नहीं कर पाए। कॉरपोरेशंस के अस्पतालों और स्कूलों की क्या दुर्गति है, ये सब जानते हैं। ये है भारतीय जनता पार्टी की विरासत दिल्ली को। और भ्रष्टाचार तो उन्होंने खुद ही मान लिया, इसीलिए अमित शाह जी ने पिछली बार सारे कॉरपोरेटर्स की टिकट काट दी थी कॉरपोरेशन के चुनाव में। इसके विपरीत हर पायदान पर कांग्रेस पार्टी ने जो उदाहरण पेश किया वो अपने आप में एक, एक पूरे देश के लिए उदाहरण है। आज दिल्ली का पब्लिक ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम एक करोड़ छियालीस लाख मतदाताओं में से एक करोड़ पच्चीस लाख के करीब दिल्ली की पब्लिक ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम को इस्तेमाल करते हैं। केजरीवाल जी के और आम आदमी पार्टी की सरकार के चलते वो खत्म हो गया है। उसका सबसे बड़ा उदाहरण ये है कि पाँच साल में एक भी डीटीसी बस केजरीवाल जी की आम आदमी पार्टी की सरकार ने नहीं खरीदी। मैं याद दिलाऊं केजरीवाल जी, आप किसी कंसल्टेंट के कहने से दो महीने से मुस्कुरा तो रहे हैं, परंतु वो मुस्कुराहट उन एक करोड़ पच्चीस लाख लोगों के चेहरे पर नहीं जो आए दिन दिल्ली की बसों में धक्के खाते हैं। 2014 में जब कांग्रेस ने सरकार छोड़ी तो डीटीसी के बेड़े में 5400 बसें थी। आज डीटीसी के बेड़े में 3800 बसें बच गई हैं। दिल्ली की जनसंख्या 2014 से 2020 तक बढ़ी है या घटी? तो चौवन सौ बस कांग्रेस छोड़कर गई थी डीटीसी के बेड़े में, आज वो 3800 रह गई। इसके लिए कौन जिम्मेवार है? मेट्रो जो कांग्रेस पार्टी दिल्ली में लेकर आई, मेट्रो फेज वन और टू हम पूरा कर गए थे। मेट्रो फेज तीन का हम सत्तर प्रतिशत से काम अधिक पूरा करके गए थे। पाँच वर्षों में केंद्र की मोदी सरकार, भाजपा सरकार और दिल्ली की आम आदमी पार्टी की सरकार ने मेट्रो का फेज तीन का काम तीन साल डिलेड है। अभी भी मेट्रो फेज तीन तीन साल डिले होने के बावजूद दिल्ली में पूरा नहीं हो पाया। मेट्रो फेज फोर, जिसको अक्टूबर 2014 में सारी कंसल्टेशन रिपोर्ट सबमिट कर दी गई थी केंद्र सरकार को, आज तक उसका कोई अता पता नहीं, क्योंकि मोदी जी और केजरीवाल जी तो पाँच साल से इल्जामात की राजनीति कर रहे हैं। पर दिल्ली के एक करोड़ छियालीस लोगों को, चाहे वो बस ट्रांसपोर्टेशन हो चाहे मेट्रो ट्रांसपोर्टेशन हो, वो मिलेगा कैसे? और इसीलिए आज दिल्ली हिंदुस्तान की राजधानी होते हुए भी हिंदुस्तान का सबसे पोल्यूटेड शहर है। दिल्ली में सांस लेना मुश्किल है। दिल्ली के युवाओं को, हमारे बच्चों को खेलने के लिए मैदान के अंदर जाना मुश्किल है। आज मास्क लगाकर लोग सैर करने जाते हैं, इसके लिए कौन जिम्मेवार है? एक तरफ मोदी जी और दूसरी तरफ केजरीवाल जी। परंतु हर बार जब जहरीली हवा फैलेगी तो आम आदमी पार्टी बीजेपी पर इल्जाम लगाएगी और बीजेपी आम आदमी पार्टी पर लगाएगी, पर लोग जहर की हवा इसी प्रकार से उसमें सांस लेने को मजबूर रहेंगे।
दिल्ली की कानून व्यवस्था जो अमित शाह जी और मोदी जी के नीचे है, छह साल से बद से बदतर हो चली है। निर्भया जब हुआ तो पूरे देश की आत्मा दहली, परंतु आए दिन दिल्ली के अंदर कितने बलात्कार होते हैं। दिल्ली जो है वो एक तरह से रेप कैपिटल बन गई है देश की, और इसके लिए डकैती, चोरी, बच्चों को अगवा करना, बलात्कार करना, छेड़छाड़, इन सब के लिए कौन जिम्मेवार है? भारतीय जनता पार्टी का कुशासन जिम्मेवार है, क्योंकि दिल्ली की पुलिस सीधे केंद्र सरकार के पास है। दिल्ली में पंद्रह वर्षों में पंद्रह अस्पताल कांग्रेस पार्टी बनाकर गई थी। स्वास्थ्य की बात तो केजरीवाल जी करते हैं, पर ना मोदी जी ने और ना केजरीवाल जी ने एक भी अस्पताल पाँच साल के अंदर दिल्ली में नहीं बनाया। छह विश्वविद्यालय हम पंद्रह साल में बनाकर गए थे, एक नया विश्वविद्यालय ना केंद्र सरकार ने और ना प्रांतीय सरकार ने यहाँ बनाया। चौहत्तर फ्लाईओवर हम बनाकर गए थे, केजरीवाल जी ने पाँच साल में हमारा चालू किया गया फ्लाईओवर चाहे पूरा हो गया हो, कोई ऐसा फ्लाईओवर नहीं जो केजरीवाल जी की सरकार ने शुरू किया हो और उन्होंने खत्म भी किया हो। पाँच साल में एक फ्लाईओवर बना नहीं पाए। सच्चाई ये है कि दिल्ली का दिल दहलता है, क्योंकि केजरीवाल जी और मोदी जी एक दूसरे से लड़ाई और इल्जामात की राजनीति में उन्होंने दिल्ली को तरक्की के पायदान में पिछाड़ कर रख दिया है। दिल्ली की जागरूक एक करोड़ छियालीस लाख मतदाताओं और दिल्ली की जनता से आपके माध्यम से हम अपील करते हैं, ये दिल्ली दिल वालों की है, दिल्ली सबसे बेहतरीन है, दिल्ली सबसे तरक्की पसंद है और दिल्ली के विकास का एक ही रास्ता इस चुनाव में है और वो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस है। कोई प्रश्न आप पूछना चाहें तो स्वागत है।
सुरजेवाला जी दिल्ली के विधानसभा चुनाव में आपका मुख्यमंत्री पद का चेहरा कौन होगा?
देखिए, पार्टी की एक पूर्व निर्धारित प्रक्रिया है। हमेशा जहाँ सिटिंग चीफ मिनिस्टर हैं और हम चुनाव में जाते हैं वो स्वाभाविक तौर से चेहरे होते हैं, पर जहाँ सिटिंग चीफ मिनिस्टर नहीं है वहाँ पर पूरी पार्टी का सम्मिलित नेतृत्व चुनाव लड़ता है और चुनाव के बाद कांग्रेस के विधायकगण और कांग्रेस का आला कमान मिलकर इस पर निर्णय करता है।
सर अरविंद केजरीवाल ने अभी प्रेस कॉन्फ्रेंस एक की थी, उन्होंने कहा कि इतनी हिम्मत नेता के अंदर होनी चाहिए जिसमें मैं डंके की चोट पे कहता हूँ दिल्ली के लोगों से कि अगर मैंने काम किया हो तो वोट दो, ना काम किया हो तो वोट मत देना।
इतनी हिम्मत भी नेता के अंदर होनी चाहिए कि एक ओवरब्रिज तो बना दे पाँच साल में।
इतनी हिम्मत भी केजरीवाल जी नेता के अंदर होनी चाहिए कि पाँच साल में एक अस्पताल तो बना दो। इतनी हिम्मत भी नेता के अंदर केजरीवाल जी होनी चाहिए कि पाँच साल में डीटीसी की एक बस तो खरीद लो। इतनी हिम्मत भी केजरीवाल जी नेता के अंदर होनी चाहिए कि पाँच साल में एक विश्वविद्यालय तो बना दो। इतनी हिम्मत भी नेता के अंदर होनी चाहिए कि पाँच साल में दिल्ली की मेट्रो का फ़ेज़ तीन ही पूरा कर दो। केवल और केवल इल्जामात की राजनीति से अगर हिम्मत नेता की बढ़ती है तो माफ कीजिए वो प्रजातंत्र के लिए सुखद नहीं।
जिस तरह से ईवीएम को लेकर तमाम शिकायतें हुई, पिछले लोकसभा चुनाव में एक हरियाणा से एक भाजपा नेता ने एक वीडियो आया था जिसमें उन्होंने कहा कि किसको वोट पड़ेगा सब हमें पता है। आज यही सवाल मुख्य चुनाव आयुक्त से किया गया तो आयुक्त ने कहा कि ऐसा कोई नहीं है, ईवीएम हमारी फुल प्रूफ है। जिस प्रत्याशी ने ये कहा था अगर इतना ही वोट अगर उनको पड़ता वो तीसरे नंबर पर ना आते।
पहली बात तो चुनाव आयोग का ये तथ्य सही नहीं, वो दोबारा चेक कर लें, मैं उनका सम्मान करता हूँ। दूसरा, हम चुनाव आयोग जो एक देश की चुनाव करवाने वाली सबसे बड़ी संस्था है, उससे ये उम्मीद करते हैं कि दिल्ली का चुनाव निष्पक्ष होगा और किसी प्रकार की धांधली की शिकायत अगर आएगी तो चुनाव आयोग उस पर तीव्र गति से कार्रवाई करेगा। हमें ये विश्वास है कि चुनाव आयोग ऐसा करेगा। धन्यवाद।